यदि आपकी कुंडली में भगवान शनि और चंद्रमा की युति है या उनका ट्राइन का रिलेशनशिप है, यानी कि 159 और ये जो युति है वो भी 10 डिग्री के अंदर की है तो आपको आपके जीवन में कैसे प्रभाव मिलेंगे? तो देखिए, सबसे पहले तो शनि जो है, मैं अपने कई वीडियोस में बता चुका हूँ, कर्म फलदायक हैं, कर्मों के वो लेखा जोखा रखते हैं। पेन है, मिजरी है, डार्कनेस है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो एक वृद्ध हैं जो वाइज हैं, चतुर, दक्ष, प्रवीण हैं और उनमें एक शालीनता है, संन्यास है, साधु है, साधुत्व है। और चंद्रमा क्या है? चंद्रमा आपकी माँ है, आपकी मनोस्थिति है, आपका पीस है, पीस ऑफ माइंड है। तो अगर ऐसे संदर्भ में शनि और चंद्रमा की युति बनती है तो क्या होता है? तो आप अक्सर चार या पाँच रिजल्ट कॉमन देखेंगे ऐसे लोगों की कुंडली में, जिनकी लोगों जिनकी कुंडलियों में युति पाई जाती है कि पहली बात तो ये कि वो अपनी माँ की सफरिंग से बहुत परेशान होते हैं। इनकी माँ एक हार्ड वर्किंग वुमेन रही होंगी अपने हे डेज़ में और रिस्पॉन्सिबल रही होंगी, उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई होगी परिवार की, पर उनको पीड़ा भी बहुत मिली होगी। या तो वो विडो हो गई होंगी एक यंग एज में, या फिर उनको कुछ ना कुछ सुख से वो वंचित ज़रूर रही होंगी। तो माँ बीमार पड़ जाना, माँ का क्रॉनिक डिजीज़ हो जाना, पैरालिसिस हो जाना, पार्किंसन हो जाना, तो वो माँ को बीमार देख के जो सफरिंग होती है वो Saturn और चंद्रमा का जो ट्राइन का रिलेशनशिप है या फिर Saturn और चंद्रमा का जो conjunction है वो ये रिज़ल्ट ज़रूर देता है। स्टेप मदर भी हो सकती हैं, मदर के साथ रिलेशनशिप भी सार हो सकते हैं, डिफरेंस इन ओपिनियन भी हो सकता है, माँ से पीड़ा भी मिल सकती है और माँ की सफरिंग से भी पीड़ा मिल सकती है। ये सारी चीज़ें शनि और चंद्रमा की युति में देखने को मिलती हैं। एक और चीज़ जो कॉमन है शनि और चंद्रमा की युति में वो ये है कि ऐसा आदमी अपने दिमाग में कई सारे प्रोफेशंस सोचता रहता है कि आज अगर वो रियल एस्टेट में है तो कल वो एक पैथोलॉजी लैब खोल ले, या वो एक बिल्डर बन जाए, या फिर वो एक you know he gets into distribution business. तो चूँकि Saturn कर्म है और जो चंद्रमा है बहुत ही फास्ट चलायमान प्लैनेट है, वो 27 नक्षत्रों में 27 दिन का भ्रमण करता है। इसके कारण से चंद्रमा की जो स्पीड है सोलर सिस्टम में अन्य प्लैनेट्स को लेके काफ़ी ज़्यादा तेज़ है एंड काफ़ी चलायमान है। इसलिए ऐसा आदमी अपने विचारों से उस मतलब उसका जो प्रोफेशन होता है वो ये चाहता है कि आज मैं ये भी कर लूँ, आज मैं ये वो भी कर लूँ और उसमें भी सफलता पा लूँ।
और अक्सर ये देखा गया है कि वो अपने कर्म को लेके भी संतुष्ट नहीं होता है, चाहे उसका वो प्रोफेशन ठीक ठाक चल रहा हो, लेकिन फिर भी वो संतुष्ट नहीं होता है। इसीलिए ऐसा कहा गया है कि जिसका शनि और चंद्रमा का कोई रिलेशनशिप हो, युति हो, कंजंक्शन हो, ट्राइन का रिलेशनशिप हो, तो वो हमेशा अपनी हार्ट की सुने, दिल की सुने, इमोशन की सुने। अगर जो उनका दिल ये बोलता है कि आप सिंगर बन जाओ, तो let him become a singer. भले ही वो एक IT company में काम करते हों, बट धीरे धीरे सिंगिंग को अपनी हॉबी से प्रोफेशन बनाते हुए उनको देर नहीं लगेगी, अगर उनको सिंगिंग पसंद है, और यकीन मानिए उनको उसमें सक्सेस भी मिलेगी। तो ऐसे लोग जिनकी शनि और चंद्रमा की युति है, वो अपने दिल की सुने और जो दिल क्या बोलता है, जो हार्ट क्या बोलता है, इमोशंस क्या बोलते हैं, उनकी सुने तो वो ज़्यादा खुश रहेंगे। खासकर अगर शनि आपके फोर्थ हाउस में है लग्न चार्ट में, तो चौथा घर काल पुरुष की कुंडली में चंद्रमा का होता है, और अगर वो चंद्रमा के घर में बैठे हुए हैं तो ऐसे लोगों को तो और भी अपनी मन की सुननी चाहिए। दुनिया क्या कह रही है, माँ बाप क्या कह रहे हैं, वो एक अलग विषय है, उस पर ज़्यादा गौर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको सिंगर बनना है तो आप बनिए, एक्टर बनना है तो बनिए, नहीं तो पूरे जीवन आपको इस बात का रिग्रेट रहेगा कि अपने अपनी मन की क्यों नहीं सुनी, जबकि ये कंजंक्शन था। इसीलिए जब लोग मेरे पास आते हैं और ये मैं कंजंक्शन देखता हूँ तो मैं अपने क्लाइंट्स को ये सजेस्ट करता हूँ कि what your heart says, do that profession, and no profession in this world is small. So if your heart says that you are good at drawing, painting, you want to become an artist, you want to become an oil painter, you want to become a muralist, please do that. आपको बहुत बहुत आंतरिक सुख मिलेगा। इसकी एक रेमेडी यही है कि चाहे शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल हो या लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल हो, ट्रैवल ज़रूर करें। अगर आपका ऑफिस 40 से 50 किलोमीटर दूर है आपके घर से, तो आपको ट्रैवल करना अच्छा भी लगेगा, आप डिप्रेशन से दूर भी रहेंगे। और अगर आप अपने शहर के भी बाहर जाते हैं तो भी आपको काफ़ी शांति मिलेगी, सुख मिलेगा, सुकून मिलेगा। अगर आप ट्रैवल करेंगे आपको बहुत प्लेजरेबल लगेगा। आप बाहर जाएंगे तो आपको एक आंतरिक सुख मिलेगा। घूमने जाएंगे, वेकेशन पे जाएंगे, even for work if you have to travel, please travel. Why? Because moon travels in 27 nakshatras in 27 days. It's a highly movable planet, and uh, even if you travel for work or for pleasure, वो आपको मन की शांति ज़रूर देगा। इसलिए Moon और चंद्रमा की युति वालों को ट्रैवल ज़रूर करना चाहिए। ये one of the best remedies है वैदिक एस्ट्रोलॉजी में। और थोड़ी सी बातें बता देता हूँ Jupiter और Moon के बारे में। Jupiter एक wisdom, light, enlightenment, good things in life, good intent, religious deeds, इन सब चीज़ों का कारक है। और चंद्रमा एज you know माँ का कारक है, पीस ऑफ माइंड, मनोस्थिति, मिल्क प्रोडक्ट्स, इन सब चीज़ों का कारक बनता है। तो जिसकी कुंडली में चंद्रमा और Jupiter का conjunction है, बृहस्पति का conjunction है, ये तो एक गज केसरी योग बन गया। अगर conjunction 10 डिग्री के अंदर है तो और भी अच्छा है। गज केसरी योग अमिताभ बच्चन, नेस वाडिया, राहुल बजाज, इन सब की कुंडलियों में आप देखेंगे and they have all made big in life. तो ऐसे में देखा गया है कि Jupiter और Moon के जो conjunction वाले लोग होते हैं, इनकी माँ बहुत हाई विजडम वाली होती हैं, रिलीजियस डीड काफ़ी करती हैं घर में। आपका बचपन ऐसा बीता गया होगा कि घर में पूजा पाठ, फेस्टिवल्स बहुत अच्छी तरह से और बहुत बहुत ही कल्चरल तरीके से, एक ट्रेडिशनल तरीके से मनाया जाता होगा। चाहे वो दशहरा हो, दिवाली हो, घर में हवन रखना, पूजा करना, आरती करना, बड़ों का आशीर्वाद लेना, एक बहुत ही high wisdom, high religious environment में आपका पालन पोषण हुआ होगा। और मदर में बहुत हाई विजडम होती है, वो ये जानती हैं कि उनके बच्चों के लिए क्या अच्छा है, इसलिए वो आपको बांध के नहीं रखेंगी। तो ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। और आप मदर की विजडम को देख के अचंभित हो जाएंगे और आप उनका जो इन्फ्लुएंस है काफ़ी ज़्यादा होगा आपके ऊपर में। गज केसरी योग, गज यानी कि हाथी, केसरी यानी कि सोना, यानी कि एक सोने जैसा आपका जो लक है, डेस्टिनी है, वो आप लेके पैदा हुए हैं। तो ये सच में बहुत अच्छा एक राजयोग है। तो Jupiter Moon का conjunction is far far better than Saturn और Moon का conjunction. Saturn और Moon को अगर सही अलाइन कर लिया आपने, Saturn Moon वाले काउंसलिंग भी कर सकते हैं, एडवाइजरी भी कर सकते हैं। और अगर गलती से Saturn Moon Ketu का conjunction हो गया तो Saturn is work, Moon is mind and Ketu is अध्यात्म, सेल्फ अवेकनिंग। तो अगर किसी की कुंडली में Saturn Moon और केतु का ट्राइन का conjunction है या नॉर्मल conjunction है, तो ऐसा व्यक्ति अगर आप इसके पास जाएंगे और अगर इसने आपको काउंसिल किया किसी चीज़ को लेके, तो आपको ऐसा लगेगा कि आपके सारे दुखों का जो हरण है वो इस आदमी ने कर लिया है। तो ये एक बहुत बड़ी हीलिंग टेक्निक है उसके पास। उसके पास मात्र बैठने से, उससे मात्र बात करने से आपको बहुत आराम मिलेगा, बहुत अच्छा लगेगा। इसलिए <clears throat> Saturn Moon Ketu के जो लोग हैं उनके लिए एडवाइस है, ऑफ कोर्स पूरी कुंडली देख के पता चलेगा, नवांश चार्ट देख के पता चलेगा, लेकिन अगर ऐसे लोग काउंसलर्स, साइकेट्रिस्ट, एडवाइज़र्स बनते हैं, एस्ट्रोलॉजी में जाते हैं, न्यूमरोलॉजी में जाते हैं, दूसरों को एडवाइस करते हैं, तो ये उनके लिए बहुत बहुत बढ़िया एक प्रोफेशन है। तो thank you for watching this video. आज मैंने Jupiter Moon और Saturn Moon के प्रभावों के बारे में आपकी कुंडली के ऊपर, आपकी मनोस्थिति के ऊपर में मैंने चर्चा की। कल फिर मैं आऊँगा एक नया टॉपिक लेके। तब तक के लिए नमस्कार। अगर आप भी अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं तो आप मुझसे nine seven four two double eight double one double eight पे संपर्क कर सकते हैं। Thank you very much.